नमस्कार दोस्तों, मैं विवेक कुमार। Crime Ki kahani के नए एपिसोड में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। कहानी में आगे बढ़ने से पहले कृपया Crime Ki kahani चैनल को Subscribe कर बेल आइकन जरूर दबा लें। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। उत्तर प्रदेश के फतेहपुर जिले का एक बड़ा व्यावसायिक कस्बा है बिंदकी। इसी कस्बे के कजियानी मोहल्ले में जगदीश गुप्ता अपने परिवार के साथ रहते थे। उनके परिवार में पत्नी माधुरी देवी के अलावा एक बेटा अमित गुप्ता व बेटी अनीता गुप्ता थी। जगदीश गुप्ता व्यापारी थे। उपजाऊ जमीन भी उनके पास थी, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत थी। कस्बे में वह प्रतिष्ठित व्यवसायी थे। धर्म कर्म में भी उनकी रुचि थी और असहाय लोगों की मदद भी करते रहते थे। जगदीश गुप्ता ने बड़ी बेटी अनीता गुप्ता का विवाह संपन्न घर में कर दिया, लेकिन दुर्भाग्यवश वह शादी के कुछ सालों बाद ही विधवा हो गई। तब वह दो बच्चों के साथ मायके में आकर ही रहने लगी थी। जगदीश व उनकी पत्नी माधुरी देवी उसका पूरा खर्च उठाती थी। उसे किसी चीज की कमी नहीं होने देते थे। जगदीश गुप्ता का बेटा अमित गुप्ता तेज दिमाग का था। वह पढ़ लिख कर पिता के व्यवसाय में हाथ बटाने लगा। बेटे के साथ देने पर जगदीश गुप्ता का व्यवसाय और भी बढ़ गया। उधार की रकम वसूलने के लिए अब अमित ही जाने लगा। एक रोज अमित बाइक से तगादे पर जा रहा था। तभी स्टेशन रोड पर खड़ी एक युवती ने उसे रुकने का इशारा किया। उस खूबसूरत युवती को देखकर अमित ने अपनी बाइक रोक दिया। युवती बोली, मेरा नाम पूनम कुशवाहा है, मैं कॉलेज में पढ़ती हूँ। काफी देर से ऑटो का इंतजार कर रही हूँ, लेकिन कोई ऑटो वाला इधर से आ ही नहीं रहा है। आप मुझे कॉलेज तक छोड़ देंगे तो बड़ी मेहरबानी होगी। ठीक है बैठिए, कहकर अमित ने पूनम को बाइक पर बिठा लिया और उसके कॉलेज की तरफ चल पड़ा। स्टेशन रोड से कॉलेज तक वह उससे बातें करती रही। एक मिनट के लिए भी उसका मुंह बंद नहीं हुआ। जिस तरह वह उससे मुस्करा मुस्कराकर बातें कर रही थी, उससे अमित बहुत प्रभावित हुआ। बाइक चलाते चलाते वह सामने लगे मिरर में उसका चेहरा देखते हुए उसकी बातों का जवाब देता रहा। बातों बातों में उसने पूनम का मोबाइल नंबर ले लिया। पूनम से हुई पहली मुलाकात में ही अमित जैसे उसका दीवाना हो गया। उसका फोन नंबर तो उसके पास था ही, इसलिए जब भी उसका मन करता फोन पर बातें कर लेता था। पूनम को भी अमित से बातें करना अच्छा लगता था। धीरे धीरे उन दोनों के बीच दोस्ती हो गई। यही दोस्ती बाद में प्यार में बदल गई। दोनों ही एक दूसरे को चाहने लगे। पूनम के पिता नरेश कुशवाहा बिंदकी कस्बे में ही रहते थे। उनकी दो बेटियां नीलम व पूनम थीं।
नीलम की शादी वह फतेहपुर जिले के चमनगंज निवासी राम खेलावन कुशवाहा के साथ कर चुके थे। पूनम पढ़ रही थी। इधर पूनम और अमित का प्यार परवान चढ़ा तो दोनों ने शादी रचाने का मन बना लिया। दोनों के घर वालों को शादी करने की बात पता चली तो उनके पैरों तले से जैसे जमीन खिसक गई। जगदीश गुप्ता रसूखदार व्यक्ति थे। वह बेटे की शादी बड़ी धूमधाम से किसी व्यापारी घराने की लड़की से करना चाहते थे। लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनका बेटा किसी विजातीय लड़की से इश्क कर बैठा है और उसी से शादी करना चाहता है तो उनके दिल को ठेस लगी। चूंकि अमित गुप्ता पूनम के प्यार में आकंठ डूबा था, इसलिए घर वालों की मर्जी के बिना ही उसने पूनम के साथ प्रेम विवाह कर लिया। यह सन 2011 की बात है। शादी के बाद पूनम अमित की दुल्हन बनकर ससुराल आ गई। थोड़ी नाराजगी के साथ माधुरी व जगदीश गुप्ता ने भी पूनम को बहू के रूप में स्वीकार कर लिया। पूनम ने भी एक आदर्श बहू की तरह घर का कामकाज संभाल लिया और पति तथा सास-ससुर की सेवा करने लगी। हंसी खुशी से चार साल बीत गए। इन चार सालों में पूनम एक बेटे व एक बेटी की मां बन गई। पूनम दो बच्चों की मां जरूर बन गई थी, लेकिन गाय की तरह एक खूंटे से बंधना उसे पसंद नहीं था। इसलिए वह अपने यार दोस्तों से फोन पर बतियाती रहती थी। खासकर वह अपने जीजा राम खेलावन से फोन पर खूब बतियाती थी, उससे हंसी मजाक करती थी। पूनम की सास माधुरी को यह सब पसंद नहीं था। वह उसे टोकती तो कहती, सासू माँ जवानी में आपने भी तो घाट घाट का पानी पिया होगा, कितनों पर बिजलियां गिराई होंगी, फिर मुझे क्यों टोक रही हो, कुछ दिन ऐश की जिंदगी जीने दो। बहू की बात सुनकर माधुरी सन्न रह गईं। वह जान गईं कि पूनम संस्कारी तो बिल्कुल नहीं है। उन्होंने उसके मुंह लगना उचित नहीं समझा। हाँ, इतना जरूर हुआ कि उनका बहू पर से विश्वास उठ गया। भाभी द्वारा मां की बेइज्जती अनीता को बर्दाश्त नहीं हुई तो उसने पूनम को लताड़ा और मां से माफी मांगने को कहा तो पूनम ने उसकी बेइज्जती कर दी। मां बहन से उल जुलूल बातों की जानकारी अमित को हुई तो उसने पूनम की जमकर खबर लिया। लेकिन चालाक पूनम ने घड़ियाल आंसू बहाकर पति के गुस्से को ठंडा कर दिया। इन्हीं दिनों जगदीश गुप्ता की बीमारी से मौत हो गई। पिता की मौत के बाद परिवार का सारा बोझ अमित पर ही आ गया था। वह व्यापार बढ़ाने की सोचने लगा। अमित कुमार गुप्ता का एक परिचित भिवंडी मुंबई में रहता था।
वहां वह किराए का कारखाना लेकर धागा बनाने का काम करता था। इस व्यवसाय से वह अच्छा कमाता था। अमित ने भी इसी व्यवसाय से जुड़ने का मन बनाया। इसके लिए उसने अपने परिचित से संपर्क बनाया, फिर उसकी मदद से धागा बनाने वाली मशीनें व कारखाना किराए पर लेकर धागा बनाने का काम शुरू कर दिया। शुरू में अमित को कुछ कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, उसके बाद सब कुछ ठीक हो गया। धागे का काम सुचारू रूप से चलने लगा और कमाई भी होने लगी। कहते हैं, जब इंसान का सितारा बुलंद होता है तो तरक्की की राहें अपने आप खुलती जाती हैं। अमित के साथ भी ऐसा ही हुआ। उसका धागे का काम तो चल ही रहा था, इसी बीच उसे मिड डे मील का काम भी मिल गया। अमित ने शुद्धता और बेहतर क्वालिटी के साथ मिड डे मील का वितरण कराया तो उसकी धाक जम गई। अब उसे इस काम में भी आमदनी होने लगी। इधर अमित मुंबई गया तो पूनम को आज़ादी के पंख लग गए। उसका जीजा राम खेलावन भी अब उसकी ससुराल आने लगा था। उन दोनों के जिस्मानी संबंध भी बन गए। रामखेलावन का आना जाना पूनम की ससुराल में बढ़ा तो पूनम की सास माधुरी के कान खड़े हुए। उन्होंने फोन पर अमित से बात की और बहू व बच्चों को मुंबई अपने साथ ले जाने की सलाह दी। अमित मां का इशारा समझ चुका था, अतः वह पूनम व बच्चों को अपने साथ मुंबई ले आया। मुंबई आकर पूनम कुछ महीने तक पति के साथ खुश रही, उसके बाद फिर से उसे जीजा की याद सताने लगी। चूंकि रामखेलावन भी साली के इश्क में अंधा था, सो पत्नी से बहाना कर वह मुंबई पहुंच गया। पूनम उसे देखकर चहक उठी। अमित भी साढ़ू को आया देखकर खुश हुआ, लेकिन मन में फांस भी चुभी कि वह साली से मिलने इतना लंबा सफर करा गया। पूनम और राम खिलावन जब हंसते बतियाते तो अमित विरोध नहीं करता था। अमित ने कई बार पूनम को उसकी हरकतों के लिए आगाह किया, किंतु वह हर बार अमित को अपनी लगी लपटी बातों से फुसला लेती थी। अमित खून का घूंट पीकर दिन काट रहा था, लेकिन पूनम पर अमित की इन बातों का कोई असर नहीं हुआ। एक रोज अमित गुप्ता कारखाने से थकाहारा घर लौटा। उसने घर के भीतर कदम रखा तो वह हैरान रह गया। भरी दोपहर में पूनम और राम खिलावन रंगरलियां मना रहे थे। कमरे का दरवाजा भीतर से बंद था। अमित के तनबदन में आग सी लग गई। उसने उसी समय पूनम को भला बुरा कहा और पिटाई भी कर दिया। उसने साढ़ू राम खिलावन को भी खूब लताड़ा और उसी समय घर से भगा दिया। इसके बाद जीजा से नाजायज रिश्तों को लेकर अमित व पूनम में तकरार व मारपीट होने लगी।
जिस दिन अमित पूनम को जीजा से फोन पर बतियाते सुन लेता, उस दिन वह उसकी पिटाई कर देता। कई बार तो वह गुस्से में पूनम का मोबाइल फोन भी तोड़कर फेंक चुका था। घर में कलह शुरू हुई तो पति पत्नी के रिश्तों में भी दरार पड़ गई। अब वे दोनों हफ्तों एक दूसरे से बात नहीं करते थे। बच्चे भी सहमे सहमे रहते थे। अमित का लगाव अब पत्नी से कम हो गया था। महीनों उनका शारीरिक मिलन नहीं होता था। अमित को जब पत्नी से नफरत हो गई तो उसका मन भटकने लगा। वह अपने घर बिंदकी जल्दी जल्दी आने लगा। घर आते जाते ही उसके मधुर संबंध परिवार की एक सजातीय महिला से बन गए। इस महिला से वह फोन पर भी बतियाने लगा था। अमित गुप्ता ने अब तक अकूत संपत्ति हासिल कर ली थी। उसने भिवंडी मुंबई में छह फ्लैट खरीद लिए थे और करोड़ों का मालिक बन बैठा था। इनमें से उसने एक फ्लैट 40 लाख रुपए में बेचकर बिंदकी कस्बा के महाजनी गली में तीन मंजिला एक आलीशान मकान बना लिया था। इस मकान में अमित की मां माधुरी देवी व विधवा बहन अनीता अपने बच्चों के साथ रहने लगी थी। पूनम को फ्लैट बेचकर कस्बे में मकान बनवाना नागवार लगा था। उसने विरोध भी किया, लेकिन अमित ने उसकी एक ना सुनी। मकान बनवाने को लेकर दोनों के बीच महीनों झगड़ा चलता रहा। एक रोज अमित किसी युवती से फोन पर रसीली बातें कर रहा था। पूनम ने उसकी बातें सुनी तो उसका माथा ठनका। क्या अमित के किसी महिला से नाजायज संबंध हैं? बात करने के बाद अमित बाथरूम गया तो पूनम ने उसका फोन चेक किया। वह जिस नंबर से बात कर रहा था वह अर्चना के नाम सेव था। अमित बाथरूम से निकला तो उसने आंखें नचाकर पूछा, परी के पापा यह अर्चना कौन है, इससे तुम्हारा क्या नाता है? अमित बोला, क्या करोगी जानकर, है कोई जिससे मैं अपनी बात कह लेता हूँ। खैर छोड़ो, तुम बताओ तुम्हें क्या परेशानी है? पूनम बोली, मैं तुम्हारी पत्नी हूँ, मुझे पूरा हक है यह जानने का कि मेरी सौतन बनने की कौन कोशिश कर रही है। अमित ने व्यंग्य कसा, क्या तुम पति धर्म निभा रही हो? पूनम बोली, तुम्हारे बच्चों की देखभाल कर रही हूँ, उन्हें पढ़ा लिखा रही हूँ, यह पति धर्म नहीं तो और क्या है? अमित बोला, चुप भी करो, मेरा मुंह मत खुलवाओ, वरना घर में कलह होते देर नहीं लगेगी। पूनम ने ठान लिया था कि वह पता लगा कर ही रहेगी कि यह अर्चना कौन है, पति के उसके साथ क्या ताल्लुकात हैं। इसकी जानकारी के लिए वह बच्चों को साथ लेकर मुंबई से अपनी ससुराल बिंदकी आ गई। यहाँ उसने गुप्त रूप से जानकारी हासिल की तो पता चला कि अर्चना परिवार की ही युवती है।
लेकिन पूनम नहीं मानी। वह जीजा राम खिलावन के घर चमनगंज गई और आँसू बहाकर अपनी व्यथा बताई। राम खिलावन के घर उस समय अविनाश यादव उर्फ उमेंद्र भी मौजूद था। वह कानपुर के गांव बीरनखेड़ा का रहने वाला था। वह दबंग और लोडर चालक था। अपराधियों से उसकी जान पहचान थी। रामखेलावन का वह दोस्त था और उसके घर उसका आना जाना बना रहता था। रामखेलावन के घर पर ही पूनम और अविनाश की पहली मुलाकात हुई। खूबसूरत पूनम को देखकर अविनाश पहली ही नज़र में उसका दीवाना बन गया। उसने पूनम से उसका मोबाइल फ़ोन नंबर लिया और उसे मदद का आश्वासन दिया। कहते हैं कि औरत जब फिसलती है तो वह फिसलती ही चली जाती है। यही पूनम के साथ भी हुआ। जीजा से उसका नाजायज रिश्ता पहले से ही था। अब उसने जीजा के दोस्त अविनाश उर्फ उमेंद्र के साथ भी अवैध संबंध बना लिए थे। लगभग एक महीने बाद अमित बिंदकी घर आया तो उसे पत्नी के नए आशिक अविनाश उर्फ उमेंद्र के बारे में पता चला। अमित उद्योगपति था। लड़ाई झगड़े से उसका ही नुकसान होता, अतः उसने अविनाश से उलझना उचित नहीं समझा और पत्नी व बच्चों को साथ लेकर मुंबई आ गया। वापस मुंबई आने के बाद पूनम ने कुछ दिन तो ठीक से बिताए। इसके बाद वह फिर पुराने ढर्रे पर उतर आई। वह देर रात तक अपने जीजा व नए आशिक अविनाश से बतियाती और खूब हँसी ठिठोली करती थी। अमित कभी तो अनसुनी कर देता तो कभी गुस्से में आग बबूला हो जाता था। इसके बाद पति पत्नी में झगड़ा शुरू हो जाता था। पूनम उलाहना देती, जब तुम महिला मित्र से बात कर सकते हो तो वह पुरुष मित्र से बात क्यों नहीं कर सकती है? घर की कलह जब बढ़ने लगी तो पूनम को अपने तथा अपने बच्चों के भविष्य की चिंता सताने लगी। उसने अमित से कहा कि बच्चे अब बड़े होने लगे हैं, उन्हें स्थायी रूप से अच्छे स्कूल में पढ़ाने की जरूरत है। उसे भी अपने भविष्य की चिंता है, इसलिए घर और जमीन में उसे आधा हिस्सा दे दो। मुंबई के तीन फ्लैटों में से एक उसके नाम तथा एक उसके बेटे अर्पित के नाम कर दो। अमित खिलखिलाकर हंसा, फिर बोला, प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम कर दूं ताकि तुम उसे बेचकर बच्चों को अनाथ बनाकर अपने प्रेमी के साथ फुर्र हो जाओ। जब तक बच्चे सयाने और समझदार नहीं हो जाते तब तक किसी के नाम कुछ नहीं करूंगा। एक बात कान खोलकर और सुन लो, अब मेरा मन मुंबई से उब गया है। कारखाना बंद कर और फ्लैट बेचकर मैंने बिंदकी में ही रहने का मन बना लिया है।
पर अमित गुप्ता चलते व्यापार को बंद नहीं करना चाहता था। उसने फ्लैट बेचने की बात पूनम को डराने के लिए कही थी, लेकिन पूनम ने पति की बात को सच मान लिया और वह चिंतित हो उठी। उसे लगा अमित फ्लैट बेचकर सारा पैसा अपनी माँ, विधवा बहन व अपनी प्रेमिका पर खर्च कर देगा। उसे और उसके बच्चों को कुछ हासिल नहीं होगा। अमित उसे दूध में पड़ी मक्खी की तरह निकालकर फेंक देगा और खुद प्रेमिका से शादी रचा लेगा। जनवरी 2023 के दूसरे सप्ताह में एक रोज पूनम ने मुंबई से अपने प्रेमी अविनाश उर्फ उमेंद्र को फोन किया। मोबाइल फोन की स्क्रीन पर प्रेमिका पूनम का नंबर देखकर वह खुशी से झूम उठा। उसने तुरंत कॉल रिसीव की और पूछा, कैसी हो पूनम, सब ठीक तो है? कुछ भी ठीक नहीं है अविनाश, मैं बहुत परेशान हूँ। मेरी रातों की नींद हराम हो गई है और दिन का चैन छिन गया है। तुम मेरे पति अमित को मार दो, तभी मुझे तसल्ली मिलेगी। पूनम, अमित धनाढ्य व्यापारी है, उसकी हत्या करना उतना आसान नहीं जितना तुम समझती हो। उसकी हत्या के लिए किसी हिस्ट्री शीटर को सुपारी देनी होगी। तो दो ना सुपारी, मैंने कब मना किया? जितना पैसा मांगोगे मैं दूंगी। अविनाश, तुम अपना बैंक का अकाउंट नंबर मुझे भेज दो, मैं कुछ पैसा तुम्हारे अकाउंट में ट्रांसफर कर दूंगी। यह पैसा निकालकर तुम सुपारी किलर को दे देना। सात लाख रुपए में बात तय हो गई तो दो दिन बाद ही पूनम ने अविनाश के खाते में पचासी हजार रुपए ट्रांसफर कर दिए। खाते में पैसे आ जाने के बाद अविनाश उर्फ उमेंद्र पूनम के जीजा राम खेलावन से मिला। फिर दोनों सुपारी किलर की तलाश में जुट गए। अविनाश ने हिस्ट्री शीटर की तलाश शुरू की तो उसे अंकित सिंह उर्फ शेरा के बारे में पता चला। 22 वर्षीय अंकित उर्फ शेरा फतेहपुर जिले के ओम थाना के गांव वसावनपुर का रहने वाला था। फतेहपुर का वह हिस्ट्री शीटर था। अंकित उर्फ शेरा के गैंग में हरदेव नगर कानपुर बर्रा निवासी केशव गुप्ता, फतेहपुर जनपद के गांव चमनगंज निवासी मोहित और शीलू, दुर्गागंज निवासी अंशुल पासवान शामिल थे। इनके साथ मिलकर शेरा वारदात को अंजाम देता था। अंकित सिंह उर्फ शेरा हत्या जैसे जघन्य अपराध की सुपारी भी लेता था। अविनाश और राम खेलावन ने एक रोज शेरा से मुलाकात की और बिंदकी कस्बे के चर्चित उद्योगपति अमित गुप्ता की हत्या की सुपारी सात लाख में दे दिया। बयाना के तौर पर अविनाश ने उसे अस्सी हजार रुपये भी थमा दिए। 26 जनवरी 2023 को अमित के चचेरे भाई अमन की शादी होनी तय थी। अमित ने पूनम से शादी समारोह में चलने को कहा तो वह तुनक कर बोली, तुम ही जाओ और खूब खुशियां मनाओ, मैं बच्चों के साथ बाद में आ जाऊंगी। वैसे भी वहां तुम्हारी ही पूछ है, मुझसे तो सब नफरत ही करते हैं।
शादी में ना जाने को लेकर अमित और पूनम में जमकर तकरार हुई और नौबत मारपीट तक पहुंच गई। अमित रेलवे के तीन टिकट बुक कराकर लाया था। गुस्से में उसने दो टिकट फाड़ दिए। फिर वह ट्रेन से बिंदकी के लिए निकल गया। 20 जनवरी 2023 की सुबह 10 बजे अमित अपने घर बिंदकी आ गया। उसे देखकर मां बहन की खुशी का ठिकाना न रहा। चचेरे भाई भी उससे गले लगकर मिले। पूनम व बच्चों के विषय में मां ने पूछा तो अमित ने बता दिया कि वह बाद में आएगी। इधर अमित की पिटाई से पूनम के मन में अमित के प्रति नफरत और भड़क गई थी। उसने अपने प्रेमी अविनाश व जीजा रामखेलावन से मोबाइल फोन पर बात की और बताया कि अमित बिंदकी पहुंच चुका है। 29 जनवरी की सुबह वह भी बच्चों के साथ बिंदकी आ जाएगी। 29 जनवरी की रात ही अमित का काम तमाम करना है, तुम सुपारी किलर को सब बता देना। अपनी योजना के मुताबिक पूनम अपने बच्चों के साथ 29 जनवरी 2023 की सुबह बिंदकी कस्बा वाले घर आ गई। पूनम अपने प्रेमी अविनाश के संपर्क में थी और अमित की हर गतिविधि की जानकारी उसे मोबाइल फोन पर दे रही थी। दिन कोलाहल में बीत गया। रात आठ बजे पूनम ने पति अमित व बच्चों के साथ खाना खाया। इस बीच पूनम ने किसी को आभास नहीं होने दिया कि वह कितने खतरनाक मंसूबे लेकर मुंबई से आई है। खाना खाने के बाद पूनम मकान दूसरी मंजिल पर पहुंची। वहां एक कमरे में उसने दस वर्षीय बेटे व आठ वर्षीय बेटी को लिटा दिया तथा दूसरे कमरे में पूनम अमित के साथ लेट गई। कुछ देर बाद अमित तो खर्राटे मारकर सो गया, लेकिन पूनम की आंखों से नींद कोसों दूर थी। पूनम फोन पर अविनाश के संपर्क में थी। रात 12 बजे के बाद शेरा अपने साथी केशव, मोहित, शीलू व अंशुल के साथ लोडर पर सवार होकर आ गए और अमित के घर के आसपास छिप गए। अविनाश व राम खेलावन पहले ही बाइक से पहुंच गए थे और रेकी कर रहे थे। रात एक बजे पूनम दूसरी मंजिल से उतरकर नीचे आई। उसने मुख्य दरवाजा धीरे से खोलकर अपने जीजा रामखेलावन व प्रेमी अविनाश को घर के अंदर कर लिया। अविनाश ने फोन कर सुपारी किलर अंकित उर्फ शेरा तथा उसके साथियों को भी घर के अंदर बुला लिया। फिर सधे कदमों से सभी दूसरी मंजिल पर पहुंच गए, जहां अमित गहरी नींद सो रहा था। अंकित सिंह उर्फ शेरा ने अपने बैग से लोहे का छोटा सब्बल निकाला और अमित के सिर पर भरपूर वार किया। अमित चीख ना सके, इसलिए मोहित, अंशुल ने उसका मुंह दबोच लिया और शीलू तथा अविनाश ने पैर दबोच लिए। पूनम पति की छाती पर सवार हो गई। शेरा ने जहां अमित के सिर पर कई प्रहार किए, वहीं केशव ने नुकीली चीज से अमित का गला छेद डाला। अमित कुछ देर तड़पा, उसके बाद ठंडा हो गया। अमित की हत्या के बाद शेरा और उसके साथी तो फरार हो गए, लेकिन पूनम का जीजा व प्रेमी अविनाश कुछ देर तक कमरे में रुके रहे।
उन्होंने पूनम के हाथ रस्सी से बांधे, फिर दरवाजे की कुंडी बाहर से लगाकर वे दोनों भी फरार हो गए। सुबह चार बजे पूनम जोर जोर से चीखने लगी और दरवाज़ा पीटने लगी। उसकी आवाज़ सुनकर सास माधुरी देवी व ननद अनीता पूनम के कमरे के बाहर पहुंची। दरवाजे की कुंडी बाहर से लगी थी। कुंडी खोलकर दोनों कमरे के अंदर पहुंची तो उनके मुंह से चीख निकल गई। सामने पलंग पर अमित की लाश खून से लथपथ पड़ी थी। माधुरी ने बहू के हाथ से रस्सी खोली और पूछा, अमित की हत्या किसने किया? पूनम रोते हुए बोली, मुझे पता नहीं कि उनकी हत्या किसने किया। कुछ लोग आए, उन्होंने इनके सिर पर वार कर मार डाला। विरोध करने पर उन्होंने मेरे हाथ बांध दिए और दरवाजे की कुंडी बाहर से बंद कर फरार हो गए। अमित का शव देखकर मां बेटी दहाड़े मारकर रो पड़ी। दूसरे कमरे में सो रहे बच्चे सुरक्षित थे। सुबह का उजाला फैलते ही अमित की हत्या की खबर जंगल की आग की तरह पूरे बिंदकी कस्बे में फैल गई। कुछ देर में वहां भीड़ जुट गई। थाना बिंदकी पुलिस को खबर लगी तो एसएचओ शमशेर बहादुर सिंह भारी पुलिस बल के साथ महाजनी गली में Amit Gupta के मकान पर पहुंच गए। उनकी सूचना पर कुछ ही देर बाद एसपी राजेश कुमार सिंह व सीओ परशुराम भी आ गए। उन्होंने घटनास्थल का बारीकी से निरीक्षण किया और मृतक की मां व पत्नी से पूछताछ किया। घटनास्थल पर मृतक का ममेरा भाई अभय मौजूद था। पुलिस अधिकारियों ने अभय से पूछताछ की तो उसने बताया कि नानी ने उसे फोन पर बताया था कि अमित की किसी ने हत्या कर दी है। तब वह यहां आया। उसे शक है कि अमित की हत्या में उसकी पत्नी पूनम का हाथ है। मृतक की मां माधुरी देवी ने भी पूनम पर ही शक जाहिर किया। मृतक के 10 साल के बेटे ने भी बताया कि मम्मी पापा में अक्सर लड़ाई होती रहती थी। पुलिस अधिकारियों ने पूनम से पूछताछ की तो वह आंसू बहाने लगी। बार बार बयान भी बदल रही थी। शक होने पर पुलिस ने पूनम को हिरासत में ले लिया और शव को निरीक्षण के बाद पोस्टमार्टम हाउस फतेहपुर भेज दिया। थाना बिंदकी पर पुलिस अधिकारियों ने जब पूनम से सख्ती से पूछताछ की तो वह टूट गई और पति की हत्या करने की बात कबूल कर लिया। उसने हत्यारों के नाम भी बता दिए। हत्या का भेद खुलते ही पुलिस ने ताबड़तोड़ छापा मारकर अंकित सिंह उर्फ शेरा और उसके साथी केशव व अंशुल को गिरफ्तार कर लिया। भोर पहर में साढ़ चौराहे से पूनम के प्रेमी अविनाश उर्फ उमेंद्र को भी गिरफ्तार कर लिया, लेकिन पूनम का जीजा रामखेलावन, मोहित तथा शीलू पुलिस को चकमा देकर फरार हो गए।
गिरफ्तार किए गए सभी आरोपियों ने हत्या का जुर्म कबूल किया। हत्यारोपियों की निशानदेही पर पुलिस ने आलाकत्ल लोहे का सब्बलमय बैग, 315 बोर के दो तमंचे, दो जिंदा कारतूस, तीन अदद मोबाइल फोन, दो बाइकें, एक पिकअप यूपी अठहत्तर एफ टी इक्यासी सत्तावन तथा तीस हजार रुपया नकद बरामद किया। अमित हत्याकांड का खुलासा होते ही एसपी राजेश कुमार सिंह ने पुलिस लाइन में प्रेस वार्ता की और केस की पूरी जानकारी दिया। एसएचओ शमशेर बहादुर सिंह ने मृतक की मां माधुरी देवी को वादी बनाकर धारा 302 आईपीसी के तहत पूनम, अविनाश उर्फ उमेंद्र, रामखिलावन, अंकित सिंह उर्फ शेरा, मोहित, अंशुल, केशव व शीलू के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर लिया। तीन फरवरी 2023 को सभी आरोपियों को फतेहपुर की जिला अदालत में पेश किया गया, जहां से उन्हें जेल भेज दिया गया। कहानी लिखने तक शीलू, मोहित व रामखिलावन फरार थे। पुलिस उनको तलाश रही थी। मृतक के दोनों बच्चे अपनी दादी के संरक्षण में थे। आज की कहानी बस यही तक। आज की कहानी की फरमाइश पंडित सूरज कुमार दीक्षित जी ने किया था। अब बारी कमेंट पढ़ने की है। मीरा राय मैम ने कमेंट किया है, अपने ही बच्चे को पटक पटक कर मार दिया, फिर निर्वस्त्र बना के फेंका। यह इंसान नहीं कोई राक्षस हैवन है। मैम आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। सिमरन कौर मैम ने कमेंट किया है, मुझे वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आया। मैम आपके सपोर्ट और प्यार के लिए तहे दिल से शुक्रिया। मैम यूट्यूब वालों का कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम रहा होगा। कल्पना लिंबू जी ने कमेंट किया है, मैम आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। आलिया जी ने कमेंट किया है, मैम आपके कमेंट के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। रूपा बिसोई जी ने कमेंट किया है, आपकी स्टोरी बहुत अच्छी होती है। मैम आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। नोमान खोखर जी ने कमेंट किया है, गुड वर्क सर, आपके सपोर्ट और प्यार के लिए दिल से धन्यवाद। आलोक सर ने कमेंट किया है, वाह रे मेरे देश के अंधे कानून। सर आपके कमेंट के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। मेरे कुछ भाई और बहन ऐसे भी हैं जो डेली के लिसनर हैं, हर वीडियो को देखते हैं और कमेंट करते हैं, जैसे कंचन पटेल जी, सिमरन सावी जी, शाजिया मुस्तफ़ा जी, रोशनी पटेल मैम, रोशन दलवई सर, आरती चौहान जी, सरिता राय जी, असदुल्लाह लघारी जी, चंद्रकांत लिमई जी, जफर खान जी और सभी भाई बहनों को शुक्रिया जो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करते हैं। कहानी को लास्ट तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसी ही अपराध की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल Crime Ki kahani को Subscribe कर लीजिए। कहानी को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।